So hey guys what's up welcome back to our own channel तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 12 flamingo का second poem that is an elementary school classroom in a slum तो इस प्यारे से पोएम के ऑथर है स्टेफन स्पेंडर एंड उन्होंने अपने इस पोएम के माध्यम से सोशल इनजस्टिस के बारे में बताया है। वो दर्शाए हैं कि कैसे उन लोगों को, उन बच्चों को इनइक्वालिटी फेस करना पड़ता है जो बैकवर्ड क्लासेस से बिलोंग करते हैं slum में रहते हैं एंड ये जो बच्चे हैं उनको कितना स्ट्रगल करना पड़ता है क्योंकि उनके पास अपॉर्चुनिटी नहीं होता है एंड उन्हें बहुत बर्डन भी फेस करना पड़ता है। तो पोएट हमें इन्हीं कंडीशंस एंड इन्हीं सिचुएशंस के बारे में बताना चाहते हैं जो कि ये बच्चे फेस करते हैं, ये लोग फेस करते हैं। एंड साथ ही साथ जो पोएट है वो अपील भी करते हैं अपने रीडर से कि उनको बाहर आना चाहिए एंड कुछ ना कुछ हेल्प करना चाहिए ताकि ये जो बच्चे हैं वो इस सिचुएशन से बाहर आ सके, कुछ अच्छा कर सके। तो चलिए इस पोएम को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले बस एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल में न्यू हो तो प्लीज़ Subscribe कर देना एंड हाँ, अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आता है तो Like कर देना। तो इस पोएम का सबसे पहला लाइन है far far from gusty waves these children face like rootless weeds the hair turn round their pallor. तो यहाँ पे जो पोएट है वो हमसे ये बताना चाहते हैं कि ये जो बच्चे हैं जो slum में रहते हैं, जो बहुत सारे स्ट्रगल्स को झेलते हैं, तो उनका जो फेस है उसमें ग्लो एकदम नहीं होता है जैसा कि नॉर्मल बच्चों में होता है। उनका फेस ड्राई होता है एंड बहुत ही डल होता है। एंड फिर इसके बाद उन्होंने इनके जो हेयर्स है उसको कंपेयर किया है रूटलेस वीड से। अब वीड्स का मतलब वो होता है कि जो अनवांटेड प्लांट्स जो उग जाता है ना उसको बोलते हैं वीड्स। तो उनके हेयर्स भी एकदम वीड्स जैसे हैं, उनके हेयर्स अनइवन है, इधर उधर बिखरे हुए हैं एंड अच्छे से कॉम नहीं किए हुए हैं। अब यहाँ पर एक और वर्ड है जो कि है पेलोर। पेलोर का मतलब होता है पेल फेस। तो ये जो उनके अनइवन हेयर्स है वो अच्छे से कॉम नहीं है एंड वो एकदम रूटलेस वीड्स जैसे लगते हैं इनके पेल फेस के ऊपर। अब नेक्स्ट यहाँ पर लिखा हुआ है the tall girl with her weighed down head. तो अब पोएट वहां पर बैठे कुछ बच्चों के बारे में बात करते हैं। तो वो सबसे पहले बात करते हैं एक टॉल गर्ल के बारे में जिसका जो सर है वो हल्का सा नीचे झुका हुआ होता है एंड वो इसलिए झुका हुआ होता है क्योंकि उस पर बहुत सारे बर्डन्स है जैसे कि सैडनेस, डिप्रेशन एंड होपलेसनेस। अब फिर इसके बाद पोएट दूसरे बच्चे के बारे में बात करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा माल न्यूट्रिशियस का शिकार है, मतलब कि वो बच्चा बहुत ज़्यादा पतला दुबला है एंड इसीलिए वो उसे पेपर से कंपेयर करते हैं। फिर वो बताते हैं कि वो जो बच्चा है उसकी जो आंखें है वो एकदम रैट के जैसी है। अब यहाँ पोएट उस बच्चे की आंखों को रैट की आई से कंपेयर इसलिए करते हैं क्योंकि जो रैट की आईज होती है वो बहुत ज़्यादा क्यूरियस होती है, वो इधर उधर देखते रहती है एंड वो पूरे टाइम खाने की तलाश में ही होती है। तो ठीक वैसे ही इस बच्चे की भी जो आंखें है वो इधर उधर भटक रही है, कुछ ढूंढ रही है एंड बहुत ज़्यादा क्यूरियस है। एंड सेकेंडली वो उस बच्चे की आंखों को रैट की आई से इसलिए भी कंपेयर करते हैं क्योंकि जो रैट की आंखें होती है वो उसके बॉडी से थोड़ा सा निकला हुआ होता है एंड इस बच्चे की भी जो आंखें है वो उसके फेस से बाहर निकली हुई होती है क्योंकि उसका जो फेस है वो अंदर की तरफ धंसा हुआ है क्योंकि वो बहुत ज्यादा पतला दुबला है माल न्यूट्रिशन के कारण। The stunted unlucky hair of twisted bones reciting a father's granial disease His lesson from his desk. तो इस पैराग्राफ में स्टंटेड वर्ड का यूज़ किया गया है, जिसका मतलब होता है जिसका ग्रोथ रुक गया है। हायर का मतलब होता है वो चीज़ जो हमको अपने फैमिली के एल्डर्स से मिलती है, मतलब कि इनहेरिट होता है। एंड ट्विस्टेड बोन्स एक डिजीज है जो कि लैक ऑफ नरिशमेंट के कारण होता है, लैक ऑफ माल न्यूट्रिशन के कारण होता है। तो इस पैराग्राफ से पोएट हमको ये बताना चाह रहे हैं कि ये जो पेपर सीमिंग बॉय है जो बहुत ज़्यादा पतला दुबला है, उसको विरासत में मतलब कि अपने फैमिली से इनहेरिटेंस में एक डिजीज मिला है जिसका नाम है ट्विस्टेड बोन्स। एंड ये जो बच्चा है वो रिसाइट कर रहा, मतलब कि दोहरा रहा है अपने फादर के इस डिजीज को। एंड मैं क्लियरिटी के लिए बता दूं कि जो ग्रेनाल डिजीज होता है ना, उसमें जो बोन है उसका शेप एंड स्ट्रक्चर थोड़ा बिगड़ जाता है, बहुत ज़्यादा बोन जो है वो रफ हो जाता है। एंड फिर इसके बाद पोएट तीसरे बच्चे के तरफ देखते हैं एंड उसके बारे में बात करते हैं। वो बताते हैं कि at back of dim class one unnoted sweet and young, his eyes live in a dream of squirrels game in tree room other than this. मतलब कि वो सारे बच्चे जो उस classroom के अंदर बैठे हुए हैं वहाँ पर बहुत कम लाइट है, बहुत डिम लाइट है एंड उसके मीन्स classroom के लास्ट बेंच में एक बच्चा बैठा हुआ है जो कि बहुत स्वीट है एंड उसको कोई नोटिस नहीं कर रहा है। एंड उसको देख के हम ये बता सकते हैं कि वो जो बच्चा है वो अपने क्लास के लेक्चर पे ध्यान नहीं दे रहा है एंड उसका जो ध्यान है वो कहीं और है। तो वो पीछे बैठे बैठे एक स्क्विरल के गेम के बारे में सोच रहा होता है। एंड जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो स्क्विरल होती है वो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होती है, तो इसीलिए वो जो है वो ट्री के ब्रांचेस में खेल रही होती है, इधर उधर भाग रही है एंड खुश है। एंड वो इस डल classroom के जैसी तो बिल्कुल भी नहीं है। वो जो ट्री में चल रहा है स्क्विरल गेम उसमें काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक है एज कंपेयर टू हमारा ये classroom. अब इसके बाद पोएट उन classroom के दीवालों के बारे में बताते हैं जो कि बहुत ज़्यादा पुराना हो गया था। उन वॉल्स पर डोनेशंस थी, मतलब कि उन क्लास के वॉल्स पर बहुत सारे पिक्चर्स लगे हुए थे जो कि उनको डोनेशन में मिला था। एंड वो पिक्चर थी शेक्सपियर की हेड की, cloudless at dawn, civilised dome riding all cities. मतलब कि सेकेंड पिक्चर था एक इवनिंग का जिसमें बहुत सारे क्लाउड्स नहीं थे एंड वो एकदम क्लियर स्काई था। एंड थर्ड पिक्चर था एक मॉडर्न सिटी का जहां पर बहुत बड़े बड़े बिल्डिंग्स थे, बहुत हाईटेक टेक्नोलॉजी था। एंड फोर्थ जो हमारा पिक्चर था वो एक बहुत ही ब्यूटीफुल टायरोलिस की एक वैली का था जिसमें बहुत सुंदर सुंदर छोटे छोटे फ्लावर्स थे एंड वो एक बहुत ही अच्छा सा ब्यूटीफुल सा नेचर का पिक्चर था। एंड फिर इसके बाद वहां पर एक ओपन हैंडेड मैप भी लगा हुआ था। तो वो जो मैप है वो उस वर्ल्ड को अपना ये वर्ल्ड दे रहा था, मतलब कि हम इस वर्ल्ड में बैठ के किसी भी वर्ल्ड के जगह को देख सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट लिखा हुआ है and yet for these children this windows not this map this world where all their future painted with a fog. मतलब कि इन चिल्ड्रंस के लिए इस मैप का मतलब नहीं है क्योंकि इनका जो वर्ल्ड है वो इसी विंडो के बाहर जो कुछ भी दिख रहा है उसी में इनका वर्ल्ड है। मतलब कि उस classroom के विंडो से बाहर जो उनको उनका slum दिख रहा है, लोग काम करते हुए दिख रहे हैं, वही उनका असली जिंदगी है। एंड जब भी वो बच्चे उस खिड़की से बाहर देखते हैं तो उनका जो फ्यूचर है वो एक पेंट किया हुआ फॉग के जैसा दिखता है, जैसे कि फॉग बहुत ज़्यादा धुंधला होता है, कुछ क्लियर नहीं होता है, तो ठीक वैसे ही इन बच्चों का भी जो फ्यूचर है वो धुंधला सा है, कुछ क्लियर नहीं है। A narrow street sealed within a lead sky. And इनके स्लम में जो छोटे छोटे नैरो स्ट्रीट्स है, जो छोटी छोटी गलियां हैं, तो उनको देख के भी ऐसा लगता है कि ये जो लीड स्काई है उनको बंद कर दिया है, उन छोटी छोटी गलियां को सील कर दिए है। एंड लीड स्काई का मतलब वो पॉल्यूटेड स्काई जो basically greyish and bluish colour के होते हैं। तो इस पूरे पार्ट का मतलब ये हुआ कि ये जो पॉल्यूटेड स्काई है उनके स्लम के रास्तों को भी ब्लॉक कर दिए है ताकि ये जो बच्चे हैं अपने स्लम से भी बाहर नहीं निकल पाए। Far far from the rivers, capes and stars of words. तो सबसे पहले केप्स का मतलब होता है वो छोटा सा आइलैंड जो कि समुद्र के बीच में होता है, एंड स्टार्स ऑफ वर्ड्स का मतलब कि वो मीठी मीठी अच्छी अच्छी बातें। तो ये जो बच्चे हैं वो रिवर से, केप से एंड स्टार ऑफ वर्ड से बहुत ज़्यादा दूर है। अब यहाँ पर नेक्स्ट लिखा हुआ है surely Shakespeare is wicked, the map a bad example with ships and sun and love tempting them to steal for lives the slyly turn in their crammed holes. यहाँ पे जो पोएट है वो शेक्सपियर को विकेड बोल रहे हैं। अब विकेड का मतलब होता है बुरा आदमी या फिर इविल। अब यहाँ पर पोएट शेक्सपियर को विकेड इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जो बच्चे हैं उनको ढंग से एक सेंटेंस भी लिखने नहीं आता है, एंड जो शेक्सपियर है वो इंग्लिश के, इंग्लिश लिटरेचर के, इंग्लिश लैंग्वेज के एक बहुत बड़े महारथी है। एंड जिन बच्चों को एक सेंटेंस लिखना नहीं आता है, इंग्लिश बोलना नहीं आता है, तो उनके लिए शेक्सपियर कोई काम के नहीं है। एंड साथ ही साथ जो इनके स्टोरीज होती है जो कि लव पे, किंग्स पे बेस्ड होता है, तो उसका भी मतलब कुछ बनता नहीं है क्योंकि वो सब चीज़ बहुत दूर है इन बच्चों के इमोशन से। तो वो बच्चे उन इमोशंस को जो कि शेक्सपियर अपने कहानी में बताते हैं, तो वो बच्चे उन इमोशंस से रिलेट ही नहीं कर पाते, उनको फील ही नहीं कर पाते। फिर वो मैप के बारे में बताते हैं कि वो एक बुरा एग्जाम्पल है क्योंकि जो मैप है वो दर्शाता है बहुत अच्छे अच्छे नेचर को दिखाता है, सन को दिखाता है, लव टेम्पटिंग को दिखाता है, वो उन्हें पीसफुल इन्वायरमेंट, बहुत अच्छा वातावरण को दिखाता है जो कि इन बच्चों को टेम्प्ट करता है, मीन्स मजबूर करता है चोरी करने को। एंड ये सारी चीज़ें इन बच्चों को स्लाइली धीरे धीरे इन क्रैम्ड होल्स की तरफ ढकेल देता है। अब स्लाइली का मतलब होता है बहुत ही क्लेवर वे में, बहुत ही चालाक तरीके से। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो बहुत ही चालाकी से इन बच्चों को छोटे छोटे क्रैम्ड होल्स मतलब कि गड्ढों में ढकेल देती है। From fog to endless night. अब यहाँ पर फॉग का मतलब होता है अनक्लियर स्काई जो कि फॉग धुंधलापन होता है, एंड एंडलेस नाइट मतलब कि एंडलेस डार्कनेस जो इन बच्चों के लाइफ में चल रही है। तो इनकी पूरी जिंदगी एक unclear sky and endless night में ही गुजर जाती है। On their slag heap these children wear skins peeped through by bones and spectacles of steel with mended glass like bottles bit on stones. तो इस पैराग्राफ में स्लैग का मतलब होता है वेस्ट मटेरियल एंड हीप का मतलब होता है एक ढेर। तो ये जो बच्चे हैं वो इन्हीं वेस्ट मटेरियल के बहुत बड़े ढेर में रहते हैं एंड इन बच्चों की जो स्किन्स होती है वो एकदम बोन से चिपकी हुई होती है, लगता है कि वो स्किन का एक कपड़ा अपने बोन के ऊपर चढ़ा लिए है। एंड फिर ये बच्चे में से कुछ बच्चे जो कि चश्मा पहनते हैं तो वो बहुत ही भारी होता है, अनकंफर्टेबल होता है क्योंकि वो चश्मा स्टील का बना हुआ होता है एंड उनमें जो ग्लास लगी हुई होती है वो प्रॉपरली सेट नहीं होती है एंड वो ग्लास बेसिकली मेंडेड होता है एंड उसमें जगह जगह पर क्रैक्स होते हैं। All of their time and space are foggy slum, so blot their map with slum as big as doom. मतलब कि इन बच्चों का जितना भी टाइम है, पूरा जिंदगी है, वो एक फॉगी slum में ही बीत जाता है, जहाँ पर इनका फ्यूचर बहुत ज़्यादा फॉगी होता है। एंड ये जो मैप्स है जो बहुत सुंदर सुंदर जगहों को, बहुत अच्छी अच्छी जगहों को दर्शाती है, तो उनमें slum को बहुत अच्छे से मार्क कर दिया जाए। एंड यहाँ पर डूम का मतलब होता है हेल या फिर डिस्ट्रक्शन। तो इन मैप्स में भी ये डूम दिखने चाहिए जो कि हमारे वर्ल्ड के दूसरे साइड को दिखाती है कि यहाँ पर की हालात कितनी बदतर है, यहाँ पर कितने सारे डिस्ट्रक्शंस है। अब यहाँ पर नेक्स्ट लिखा हुआ है unless governor, inspector, visitor, the map becomes their window and these window that shut upon their lives like catacombs. मतलब कि जब तक बड़े बड़े लोग जैसे कि गवर्नर, इंस्पेक्टर, विजिटर एंड जो भी कुछ लोग जो पावर में है, तो जब तक वो लोग इन बच्चों के बारे में कुछ अच्छा नहीं कर देते, उनका कुछ डेवलपमेंट नहीं होता, तब तक ये बच्चों के लिए यही उनकी खिड़की है। अब कैटाकॉम्स का मतलब होता है वो ग्रेवयार्ड्स जो कि ज़मीन के अंदर बनाए हुए होते हैं, तो वो मैप्स भी कभी-कभी एक कैटाकॉम जैसा ही होता है एंड उनकी भी जो लाइफ है वो एक डेड बॉडी के जैसा है जो कि कैटाकॉम में दफन है। अब यहाँ पर नेक्स्ट लिखा हुआ है break oh break, open till they break the town. मतलब कि हमें इनकी हेल्प करनी चाहिए, हमें उनके इस सिचुएशन से निकलने में मदद करनी चाहिए, तब तक हमें इनकी मदद करनी चाहिए जब तक ये टाउन्स तक ना पहुंच जाए। मतलब कि जब तक ये अपने slum से बाहर नहीं निकलते हैं, बाहर की दुनिया को नहीं देखते हैं, तब तक हमें इनकी हेल्प करनी चाहिए। And show the children to green field and make their world run as your on gold sands. मतलब कि हमें इन बच्चों को उनके slum से बाहर निकालना चाहिए एंड उनको बड़े बड़े ग्रीन फील्ड्स दिखाने चाहिए। अब यहाँ पर एक वर्ड यूज किया गया है एज्योर, जिसका मतलब यहाँ पर होता है blue and endless clear sky. तो ये स्काई जो बहुत ज़्यादा फ्री है, लिमिटलेस है, तो ठीक वैसे ही हमें इन बच्चों को भी उनकी आज़ादी देनी चाहिए, उन्हें बाहर का वर्ल्ड दिखाना चाहिए एंड ये आराम से खुले आसमान के नीचे गोल्ड सैंड्स के ऊपर दौड़ सके, इन पे कोई भी रिस्ट्रिक्शंस ना हो। And let their tongue run naked into books, the white and green leaves open history their whose language in the sun. मतलब कि ये आराम से पढ़ पाए, नॉलेज को गेन कर पाए। वाइट एंड ग्रीन लीव्स का मतलब होता है एक तो बुक एंड ग्रीन लीव्स मतलब नेचर एंड रन नेकेड मतलब कि बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के, मतलब कि ये बच्चे बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के अपने बुक्स को पढ़ पाए, नॉलेज को गेन कर पाए एंड नेचर को देख पाए। एंड लास्ट में ये लिखा हुआ है कि हिस्ट्री उसी को याद करता है जिसका लैंग्वेज सन का होता है। मतलब कि जिस तरीके से सन अपने आप को जला करके, अपने आप को बर्न करके हमें रोशनी देता है, तो ठीक वैसे ही जो लोग अपनी ज़िंदगी में मेहनत करके दूसरों की लाइफ में उजाला डालते हैं, उसको इन्फ्लुएंस करते हैं, तो उसी को हिस्ट्री याद रखता है। तो यही था आज का हमारा पोएम ऑल अबाउट। उम्मीद है आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा एंड अगर आया है तो एक लाइक कर देना एंड ऐसे ही और एनिमेटेड एक्सप्लेनेटरी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हो। कर सकते हो क्या यार, कर ही देना। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.